तो फ्रेंड्स, मौसम चेंज हो रहा है और आँखों में फुंसी, सूखापन, conjunctivitis की परेशानियाँ अब सीज़न में बढ़ने वाली हैं। तो इससे बचने के लिए डॉक्टर परामर्श देते हैं, उनसे आप कैसे बचाव कर सकते हैं, कैसे उपचार कर सकते हैं, ये आज की वीडियो है। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करना, शेयर करना और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना। Hello friends, welcome back to my channel fact and me in hindi और मैं वर्षा स्वागत करती हूँ आपका अपने चैनल में। तो फ्रेंड, आँख सबसे नाजुक हिस्सा होता है। अगर उसमें किसी भी तरह का कुछ भी प्रॉब्लम होता है तो हमें देखने में बहुत सारी समस्या होती है, साथ ही इसमें बहुत ज़्यादा दर्द भी होता है। तो जैसे कि अभी पता ही है कि कोरोना फैला हुआ है, ऐसे में डॉक्टरों के पास जाना बहुत मुश्किल है और जब हमें इस तरह की परेशानी हो जाती है, इस तरह के इन्फेक्शन हो जाते हैं, तो फिर आँखों को प्रोटेक्ट करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि अगर आँखों में आपका इन्फेक्शन बढ़ जाता है तो आपकी आँखों की रोशनी तक चली जाती है। तो बदलता मौसम जैसे गर्मी से अल्ट्रावायलेट किरणें के संपर्क में आने से मोतियाबिंद होता है, वो तेज़ी से बढ़ता है। साथ ही साथ जिन लोगों को ड्राई आइज़ की समस्या है वो भी बढ़ जाती है। और बारिश के महीनों में जैसे monsoon का सीज़न आ गया है तो ऐसे में conjunctivitis की समस्या बहुत ज़्यादा देखने को मिलती है। फैलने वाला रोग है, वायरस से फैलता है, बैक्टीरिया से फैलता है, तो ऐसे में आपको अपनी आँखों की देखभाल करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, उनकी आ, केयर करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं conjunctivitis के बारे में। ये बहुत ही आम संक्रमण है जो monsoon के मौसम में बहुत ज़्यादा फैलता है। संक्रमित व्यक्ति के संपर्क में आने पर यह ज़्यादा हो जाता है। यह बैक्टीरिया और वायरस दोनों के कारण से हो सकता है। और एक्सपायर्ड कॉस्मेटिक अगर आप यूज़ करते हैं, कॉन्टैक्ट लेंस यूज़ करते हैं, सफाई का ध्यान नहीं देते हैं या स्विमिंग पूल में ब्लीच इसका कारण हो सकता है, तो ऐसे में आपको conjunctivitis होने पर बहुत ज़्यादा इन्फेक्शन हो सकता है और छूने पर ही आपका ये बढ़ जाता है। तो जिन लोगों को conjunctivitis है उनके तौलिए, रूमाल, नैपकिन, तकिए के खोल दूसरे इंसानों से अलग रखने चाहिए, उनके कांटेक्ट में कम आना चाहिए, क्योंकि इससे दूसरे को बहुत जल्दी लग जाता है। इसमें आंखों में दर्द हो सकता है, सूजन आ सकती है, आंखें गुलाबी हो जाती हैं, साथ ही देखने में प्रॉब्लम हो सकती है। और यदि आपको ये हो रहा है और आपकी आंखें बहुत ज़्यादा ब्लडी रेड हो गई हैं तो आपको जल्द से जल्द डॉक्टर के पास जाना चाहिए। अपने हिसाब से आई ड्रॉप्स का यूज़ नहीं करना है। हाँ, आप सिकाई कर सकते हैं ठंडे पानी की या गर्म पानी की पट्टियाँ रखकर, लेकिन जितना हो उससे हाथों को नहीं टच करना है। दूसरा होता है जो सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम देता है वो है ड्राई आइज़। तो गर्मियों में ज़्यादातर होती है और अभी वर्क टू होम चल रहा है, तो ऐसे में आप फुल टाइम एसी कार में रह हो या घर में हो तो एसी के आपके आँखों की समस्या को बढ़ाता है। तो इससे आपकी आंखों में जलन होने लगती है, पानी आने लगता है, दर्द हो जाता है, लाल हो जाती हैं। और जो एसी होता है वो आपकी आंखों की रूम की जो नमी होती है उसको खींच लेता है, इसके कारण से ड्राई आइज़ की समस्या बढ़ जाती है। ऐसे में आप चाहें तो डॉक्टर को दिखा सकते हैं या फिर आपके आर्टिफिशियल टीयर्स की जो ड्रॉप्स आती हैं वो आप यूज़ कर सकते हैं। इस पर मैंने प्रीवियस में वीडियो बनाई हुई है, फुल वीडियो है, आप उसको देख सकते हैं आई केयर की प्लेलिस्ट में जा कर के। तो आप एसी वाली जगह से बचने का प्रयास करें। आप चाहें तो अपने रूम में एक पानी का बर्तन भर के रख सकते हैं जो आपके रूम के टेम्परेचर को ड्राई होने से बचाएगा, उसका मॉइस्चर बना रहेगा। तो इससे भी इन्फेक्शन बहुत ज़्यादा जल्दी फैलता है। नेक्स्ट है कि डायबिटीज़, थायराइड, विटामिन ए की कमी, अर्थराइटिस, ड्राई आइज़ की परेशानी, बहुत सारी प्रॉब्लम हो जाती हैं। तो इससे आंखों में एलर्जी हो जाती है। तो एलर्जी होने पर भी आपको तुरंत डॉक्टर को दिखाना है, इससे कि आपकी आंखों की रोशनी पर फ़र्क पड़ता है। तो इसका उपचार लेना बहुत ज़्यादा ज़रूरी हो सकता है। और यदि आपकी ड्राई आइज़ की समस्या रेगुलर बनी रहती है, ड्रॉप डालने के बाद भी आपको उससे फ़ायदा नहीं मिल रहा है, तो इसके रोगी को कॉर्निया में अल्सर की समस्या हो सकती है या आँख में गंभीर दूसरी कोई बीमारी है, इसके इसलिए आपको डॉक्टर से ज़रूर संपर्क करना चाहिए। इसके अलावा आप डिजिटल स्क्रीन को ज़्यादा देर तक नहीं देखें, आपके इससे आपके डेली रूटीन में जो काम है वो प्रभावित हो सकते हैं। नेक्स्ट प्रॉब्लम होती है गुहेरी या आँख की फुंसी। आँख की फुंसी को कई नाम से जाना जा सकता है, जैसे लाल रंग की छोटी सी गांठ हो जाती है जो आँख के पलकों पर होती है, उसके नीचे होती है। यह बीमारी तेल ग्रंथियों के सूख जाने पर होती है। आँख की पलकों पर बैक्टीरिया आ जाते हैं जिसके कारण से आपकी दोनों पलकें लाल होकर सूज जाती है, इसमें दर्द होता है। इस रोग को रोकने का सही तरीका है आँखों की सफाई रखना। इसे डेड स्किन, डेड सेल्स को हटाएं और पलकों को बहुत ही नरम तरीके से, सॉफ्ट तरीके से साफ़ करना है। इसके अलावा गंदे तौलिया, एक्सपायरी डेट के कॉस्मेटिक, गंदे हाथ से बचकर रखना है, क्योंकि हम अक्सर यही करते हैं, अपनी आंखों में जाने कितनी बार दिन भर में हाँ टच करते हैं और इस उनसे हमें ये छोटी-छोटी प्रॉब्लम हो जाती हैं। और अभी सीज़न monsoon का है तो ऐसे में बैक्टीरिया और वायरस को पनपने के लिए बहुत अच्छा माहौल मिल जाता है उनको ग्रोथ करने के लिए। तो ऐसे में मैं अपनी साफ़ सफाई का ध्यान देना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। कोई भी ऐसा कॉस्मेटिक आप यूज़ ना करें जो एक्सपायर हो गया हो, ना मेडिसिन ना ड्रॉप। तो इन चीज़ों को आपको ध्यान रखना है तो आपकी आंखें स्वस्थ रहेंगी, हेल्दी रहेंगी। अगर घर पर इन टिप्स को फॉलो करने के बाद भी आंखें ठीक नहीं है तो डॉक्टर को दिखाएं।